नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, सतीश कौशिक जिन्होंने बॉलीवुड में बहुत ज़्यादा नाम कमाया, बड़ी बड़ी हिट फिल्मों में उन्होंने दोस्तों बेहद ही शानदार एक्टिंग किया और उन्होंने अपनी एक्टिंग के दम पर लोगों को खूब जमकर हंसाया भी। लेकिन अचानक से ही सतीश कौशिक ने इस दुनिया को महज छियासठ साल की उम्र में ही अलविदा कह दिया। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि सतीश कौशिक को आखिर ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने बेहद ही कम उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। और तमाम लोग अब ये जानना चाहते हैं कि क्या सतीश कौशिक के साथ जो कुछ भी हुआ उसकी जांच नहीं होनी चाहिए क्या। तमाम लोग दोस्तों अब तमाम तरह की बातें कर रहे हैं, सवाल जवाब कर रहे हैं। लेकिन इसी बीच आपको बता दें, एक महिला सामने निकल कर आई है जिसने दोस्तों कई तरह के दावे किए हैं और उसमें जो सबसे बड़ा और हैरान कर देने वाला दावा है वो ये है कि इस महिला का मानना है कि सतीश कौशिक को दोस्तों बहुत ही शानदार तरीके से, खतरनाक तरीके से ख़त्म किया गया है। और तो और ये भी दावा किया जा रहा है कि सतीश कौशिक को साइलेंट पॉइजन दिया गया है। ये साइलेंट पॉइजन दोस्तों इतना खतरनाक होता है कि किसी की भी बॉडी में पहुंच जाता है, लेकिन जब जांच होती है, यहां तक कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आती है, तो भी पता नहीं चल पाता है कि सामने वाले इंसान के साथ क्या हुआ था। और दावा कर रही है ये महिला कि सतीश कौशिक के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। हालांकि आपको बता दें, जितने भी सतीश कौशिक के फैंस हैं, तमाम लोग डिमांड कर रहे हैं कि जल्द से जल्द सतीश कौशिक के केस को सुलझाया जाना चाहिए और इस केस में ईडी, सीबीआई और हर तरह की जांच एजेंसी आनी चाहिए, क्योंकि ये पैसों से जुड़ा मामला भी हो सकता है। सतीश कौशिक ने जिस तरह से बॉलीवुड में नाम कमाया, एक बात तो साफ है कि उनके पास पैसे बहुत थे, तो हो सकता है कि कुछ लोगों की उनके पैसों पर ही नज़रें गड़ी हों। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।